Hello everyone, this is Siddharth Patel. Welcome to Magnet Brains. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको कंप्लीट फ्री एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है। Magnet brains पर ऐसा नहीं होता है कि दो चैप्टर आपको फ्री में देने के बाद हम आपसे कोई फीस चार्ज करते हैं या आपसे कोई सब्सक्रिप्शन की मांग करते हैं। यहाँ पे आपको जितने भी वीडियोस मिलेंगे वो सारे वीडियोस आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेंगे। और हम पहुंच चुके हैं हमारे चैप्टर के एकदम अंत में। हमारा जो लास्ट टॉपिक है conservation of mineral resources, इस लास्ट टॉपिक के साथ में हमारा होगा चैप्टर समाप्त। और इसके बाद में हम लोग करेंगे पूरा मैप वर्क, पूरे अच्छे तरीके से एक शानदार मैप वर्क करेंगे और उसमें हम देखेंगे कि बोर्ड एग्जामिनेशन में आपको कैसे कैसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, वो तमाम तरीके के क्वेश्चंस भी हम लोग देख लेंगे। इस पूरे चैप्टर में हमने स्टार्ट की थी मिनरल्स से कि मिनरल क्या होते हैं, मिनरल्स की क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, फिर मिनरल्स को हमने क्लासिफाई किया था, फिर हमने ferrous and non ferrous minerals के बारे में पढ़ा था कि कहाँ आयरन कंटेंट ज़्यादा है, मतलब फेरस में आयरन कंटेंट होता है, इसमें नहीं होता है। देन उसके बाद में हमने conventional and non conventional sources of energy के बारे में पढ़ा, तमाम तरीके के डिस्ट्रीब्यूशन देखे कि बॉक्साइट कहाँ पे है, पेट्रोलियम कहाँ पे है, कोल कहाँ पे है, इन तमाम तरीके के डिस्ट्रीब्यूशंस को भी हमने देख लिया था। अब बारी है, ये बहुत ही छोटा सा टॉपिक है conservation of mineral resources की, कि हमने भैया मिनरल्स के बारे में बात तो कर ली, सबके बारे में बात कर ली, एनर्जीज के बारे में बात कर ली, लेकिन अब उसको बचाएगा कौन? आपने डिस्ट्रीब्यूशन देख लिया, आपने ये देख लिया कि इंडिया में किसके रिसोर्सेज कितने ज़्यादा है, कहाँ कहाँ स्कैरसिटी है, वो तमाम वो तमाम चीज़ें हम देख चुके हैं। तो अब बारी आती है इन रिसोर्सेज को बचा के रखने की भी। तो अब हम इसे समझते हैं कि इन रिसोर्सेज को बचाएगा कौन। The challenge of sustainable development require integration of quest for economic development and environment and environmental concern. हमें साथ साथ में देखना होगा। देखो बिल्कुल इकोनॉमिक डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन हमें साथ साथ में इन्वायरमेंटल कंसर्न्स भी देखने होंगे। डेवलपमेंट करो, बिल्कुल डेवलपमेंट करो, इंडस्ट्रीज लगाओ, मिनरल्स को एक्सट्रैक्ट करो, सारी चीज़ें करो, लेकिन साथ साथ में इन्वायरमेंट को भी देखो कि हम डेवलपमेंट ऐसा करें जो कि हमारी आने वाली जो फ्यूचर जनरेशन है उनके लिए भी फ्रूटफुल हो। आपने ऐसा डेवलप ऐसा डेवलपमेंट कर दिया कि एक तो ना ही कोई रिसोर्सेज छोड़े और पूरा पोल्यूशन भरा देश कर दिया, तो फिर आने वाली जनरेशन के लिए क्या बचेगा? तो डेवलपमेंट करो, बिल्कुल डेवलपमेंट होना चाहिए, लेकिन इस तरीके से करो कि वो आने वाली फ्यूचर जनरेशन के लिए फ्रूटफुल हो। सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात हो गई, सस्टेनेबल डेवलपमेंट होना चाहिए, एक ऐसा डेवलपमेंट जो कि सस्टेन रहे लॉन्ग टाइम तक। ठीक। Traditional methods of resources use result into generating enormous quantity of waste, waste as well as create other environmental problem. Hence for sustainable development calls for the protection of resources for future generation. अगर हम लोग ट्रेडिशनल मेथड्स में देखें तो ट्रेडिशनल मेथड के डेवलपमेंट में देखें तो बहुत ज़्यादा वेस्ट निकल रहा है, हम हमारे इन्वायरमेंट को, हम हमारी मदर अर्थ को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचा रहे हैं, रिसोर्सेज हम लोग ख़त्म करते जा रहे हैं और हमें सोचना होगा नए तरीके पे, नया तरीका है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का, उसमें डेवलपमेंट कुछ इस तरीके से किया जाता है जो कि आने वाली फ्यूचर जनरेशन के लिए भी फ्रूटफुल होता है। There is an urgent need to conserve the resources. The alternative energy sources like solar power, wind, wave, geothermal energy are inexhaustible in nature. अब भैया हमने बोल दिया कि ट्रेडिशनल मेथड अच्छी नहीं है, तो फिर नई मेथड लेके आओ। नई मेथड क्या है? आपसे पूछते हैं कि क्या करना चाहिए भैया, तुम बता दो, कोई तीन चार कारण बता दो, तो क्या जवाब लिखोगे? तो जवाब लिखोगे कि देखो एक तो एनर्जीज को रिप्लेस कर दो, कोल, पेट्रोलियम, इनको थोड़ा सा रिप्लेस करो, इन पे डिपेंडेंसी कम करो। हम इन्हें पूरा खत्म नहीं कर सकते लेकिन थोड़ी सी डिपेंडेंसी हम उसे तो कम कर सकते हैं। हम आप बात करो सोलर एनर्जी की, आप बात करो विंड एनर्जी की, आप बात करो जियोथर्मल एनर्जी की, कि एनर्जी प्रोडक्शन का कुछ इस तरीके से होना चाहिए और ये जो रिसोर्सेज हैं ये इनएग्जॉस्टेबल है, ये रिसोर्सेज हमारे पास सालों साल चलने हैं। There should be developed, these should be developed to replace the exhaustible resources. In resources पे ध्यान इसलिए देना चाहिए, इन एनर्जीज पे ध्यान इसलिए देना चाहिए ताकि हम लोग रिप्लेस कर पाए जो रिसोर्सेज एक दिन खत्म हो जाएंगे, जैसे कोल, पेट्रोलियम, इनको रिप्लेस करना है हमें धीरे धीरे। In case of metallic minerals, use of scrap metals will enable recycling of metals. अब जैसे मेटल्स वगैरह है तो आप इन्हें रिसाइकल करो, ठीक है। अब वो मेटल कोई काम करनी है तो मेटल तो मेटल है, आप उसको रिसाइकल कर दो, तो रिसाइकलिंग पे ध्यान दीजिए। Use of scrap is specially significant in metals like copper, lead and zinc in which India's reserve are meagre, ठीक है। और आप उन मेटल्स को तो, आप उन रिसोर्सेज को तो बार बार रिसाइकल करो जब तक आप कर सकते हो, जहां पे आपको पता है कि हाँ इन ये तो ऑलरेडी कम है। जैसे अगर हमें पता है कि हमें पता है कि देश में कॉपर कम है, तो कॉपर का यूज कुछ इस तरीके से करो कि वो आने वाली जनरेशन के लिए फ्रूटफुल हो, और अगर हम उसे रीयूज कर सकते हैं तो उसे रीयूज करो, उसे रिसाइकल करो। Use of substitute for scarce metal may also reduce their consumption. अच्छा, जो रिसोर्सेज हमें लग रहे हैं कि जो खत्म होने की स्थिति में, जो मिनरल्स हमें लग रहे हैं कि जो खत्म होने की स्थिति में है, तो आप उनके सब्स्टिट्यूट ढूंढ लो कि अच्छा चलो इसकी जगह ये हमें पता है ये देश में कम है, तो एक काम करो इसका कुछ सब्स्टिट्यूट ढूंढो, ऐसा कोई सब्स्टिट्यूट ढूंढो जो देश में मिल सकता है, उस सब्स्टिट्यूट पे काम करो, तो जो उस मेटल जो वो जो रिसोर्सेज है उसकी डिपेंडेंस कम हो जाएगी, ठीक है। Export of strategic and scarce mineral must be reduced so that existing reserve may be used for longer period. और ज्यादा एक्सपोर्ट के बारे में मत सोचो, एक्सपोर्ट करो, लेकिन अगर आपको पता है कि ठीक है इसका रिजर्व हमारे पास इतना ही है और हमें इसे आने वाले सौ साल तक फिर हम क्या करेंगे, ठीक है, जैसे पेट्रोलियम क्रूड ऑयल वगैरह है, तो आजकल देश वगैरह क्या करे इसका कम एक्सपोर्ट करने लग गए हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि वो देखने लगे कि हमारे आने वाले सौ साल तक हमारे देश में भी तो होना चाहिए। तो अगर आपको लग रहा है कि कोई स्ट्रैटेजिक मिनरल है, कोई स्ट्रैटेजिक रिसोर्सेज है, तो उनका एक्सपोर्ट थोड़ा सा कम करो, थोड़ा सा कम कर दो और कंट्री के अकॉर्डिंग करो, मतलब बहुत ज्यादा है तो कर दो, लेकिन ऐसा लग रहा है कि नहीं जो हमारे पास रिजर्व है ये सिर्फ चालीस साल या पचास साल या सत्तर या अस्सी साल का है तो फिर उसका एक्सपोर्ट थोड़ा कम करो और उसे अपने देश के लिए बचा के रखो। सो ये कुछ पॉइंट्स है जो कि ज़रूरी थे conservation of minerals के हिसाब से, और इस पे भी एक अच्छा खासा क्वेश्चन बन सकता है जो कि आपसे पूछा जा सकता है बोर्ड एग्जामिनेशन में कि भैया बताओ तुम कैसे कंजर्व करोगे इन minerals को। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन है, conventional, non conventional, conservation of mineral resources, characteristics of minerals, ये जो कुछ तीन चार टॉपिक है इन पे अच्छे खासे क्वेश्चन बन सकते हैं। बाकी मैप वर्क तो इससे आना ही है जो कि हम कर ही लेंगे। तो अब आपको नेक्स्ट वीडियो में क्या मिल जाएगा, आपको मैप वर्क मिल जाएगा, तो मैप वर्क की चिंता ना करें, खुश हो जाइए, आपका चैप्टर इसी के साथ में होता है समाप्त, मैप वर्क आपको मिल जाएगा। सो magnet brains के वीडियोस आप लोग यूट्यूब से तो एक्सेस कर सकते हैं, बट बहुत बार ये होता है कि आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पाते हैं, तो इसका सोल्यूशन Magnet Brains लेके आया है, वो है Magnet Brains की वेबसाइट। Magnet Brains की वेबसाइट पे पहुंचने के लिए सिंपली गूगल पे जाइए, गूगल पे आप magnet brains डॉट कॉम लिख के सर्च कीजिए, और जैसे ही आप magnet brains डॉट कॉम लिख के सर्च करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नजर आएगा। यहाँ पे CBSE English medium, Hindi medium, spoken English, NTSE, Olympiad, सारी चीजें आपको यहीं पे मिल जाएगी। सपोज करो मुझे CBSE इंग्लिश मीडियम की पढ़ाई करनी है तो मैं इंग्लिश मीडियम पे मैंने टच किया, जैसे ही टच करूंगा यहाँ पे मुझे जिस क्लास की पढ़ाई करनी होगी मैं उस क्लास पे जाके क्लिक कर दूंगा। मैं गया क्लास ट्वेल्थ, क्लास ट्वेल्थ पे मैंने टच किया, क्लास ट्वेल्थ पे टच करने के बाद में क्लास ट्वेल्थ के जितने सब्जेक्ट के वीडियोस हैं वो सभी मुझे स्क्रीन पर नजर आ गए। थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे गया तो यहाँ मुझे क्लास ट्वेल्थ का geography नजर आया, ये रहा क्लास ट्वेल्थ का geography. तो मैं मान लीजिए मैं क्लास ट्वेल्थ के geography, फिर geography पे मैंने टच किया, वॉच now पे टच कर दिया, तो यहाँ पे क्लास ट्वेल्थ geography के मुझे वीडियोस दिखेंगे। ये वीडियोस ncert बुक के अकॉर्डिंग होंगे, चैप्टर वाइज अरेंज होंगे, चैप्टर वाइज में भी टॉपिक वाइज सिस्टमेटिक वे में आपको अरेंज मिलेंगे। So it is up to you, अगर आपको यूट्यूब पे वीडियो ढूंढने में समस्या जा रही है तो वेबसाइट एक उसका अच्छा सोल्यूशन है, और अगर वेबसाइट पे से भी नहीं पढ़ना है तो उससे भी अच्छा सोल्यूशन बता देता हूँ आपको। Magnet Brains का ऐप डाउनलोड कर लो प्ले स्टोर से, और आप उस ऐप के माध्यम से आप इन सारे वीडियोस को बिल्कुल एक्सेस कर, कर सकते हैं एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट में। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहां पे क्लास केजी से लेके क्लास ट्वेल्व तक पढ़ाया जाता है, और यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल मिलेंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इन वीडियोस को शेयर कीजिए, Magnet Brains के बारे में बताइए, अपने स्कूल, कॉलेज, इंस्टीट्यूशन, भाई बहनों को बताइए, साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में मैप वर्क के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।